नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के 80 उत्कृष्ट विद्यालयों का सीएम Hemant दो को करेंगे उद्घाटन। Jharkhand के 80 उत्कृष्ट विद्यालयों स्कूल ऑफ एक्सीलेंस का उद्घाटन 2 मई को होगा। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन इसका उद्घाटन करेंगे। बता दें, Ranchi के एक उत्कृष्ट विद्यालय में मुख्य समारोह का आयोजन किया जाएगा। वहीं सभी जिलों के एक एक स्कूल ऑफ एक्सीलेंस में स्थानीय सांसद, विधायक और पदाधिकारी मौजूद रहेंगे, जबकि जिले के अन्य उत्कृष्ट विद्यालयों में समारोह का आयोजन होगा और मुख्य समारोह लाइव दिखाया जाएगा। सीएम की ओर से हरी झंडी मिलने के बाद स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग इसकी तैयारी शुरू कर दी है। शिक्षा सचिव के रवि कुमार ने देर शाम सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों और जिला शिक्षा अधीक्षकों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की। वहीं शनिवार को सभी उपायुक्तों के साथ इस मामले को लेकर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग रखी गई है। बता दें, विभागीय सूत्रों की माने तो Ranchi के जगन्नाथपुर हाई स्कूल या फिर जिला स्कूल में मुख्य समारोह का आयोजन किया जा सकेगा। सभी उत्कृष्ट विद्यालयों में स्क्रीन लगाई जाएगी और मुख्य समारोह की लाइव प्रस्तुति की जाएगी। इससे पहले स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के सचिव रवि कुमार ने सभी सहायक जिला कार्यक्रम पदाधिकारियों के साथ बैठक कर आरटीई के तहत निजी स्कूलों में निर्धारित शत प्रतिशत सीटों पर बीपीएल बच्चों के नामांकन सुनिश्चित करने का निर्देश दिया। Jharkhand में दो दिन तक ओलावृष्टि का अलर्ट। Jharkhand के किसानों के लिए एक बुरी खबर है। बता दें, राज्य में दो दिन तक ओलावृष्टि होने की चेतावनी मौसम विभाग ने दी है। मौसम विभाग ने शुक्रवार को इस संबंध में ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया है। भारत मौसम विज्ञान विभाग के मौसम केंद्र Ranchi ने कहा है कि 30 अप्रैल और 1 मई को Jharkhand के उत्तरी तथा निकटवर्ती मध्य भागों में कहीं-कहीं ओलावृष्टि हो सकती है। इससे किसानों की फसल को नुकसान हो सकता है। कहा गया है कि सरसों, फल एवं सब्जियों, दलहनी फल को नुकसान हो सकता है। मवेशियों को भी नुकसान हो सकता है, इसलिए किसानों से सतर्कता बरतने के लिए कहा गया है। मौसम केंद्र Ranchi के मुताबिक खेतों में जल भराव के कारण सरसों की फसलें झुक सकती है। Jharkhand में एयर एम्बुलेंस का शुभारंभ। Jharkhand को बड़ी सौगात मिली है। Ranchi के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर सीएम Hemant सोरेन ने एयर एम्बुलेंस सेवा का शुभारंभ किया। बता दें कि Jharkhand के प्रमुख शहरों में यह सेवा 24 घंटा उपलब्ध रहेगी। Ranchi, देवघर, dumka, बोकारो, गिरिडीह, जमशेदपुर सहित कई जिला शामिल हैं। इस दौरान स्वास्थ्य मंत्री ने कहा है कि Jharkhand में स्वास्थ्य सेवाओं के लिए मील का पत्थर साबित होगा। एयर एम्बुलेंस काफ़ी दिनों से इसकी जरूरत Jharkhand को थी। ऐसे में जब भी हम इस समस्या को लेकर मुख्यमंत्री के पास जाते थे तो उनके मन में यह बात आई कि क्यों न स्थानीय तौर पर इसकी शुरुआत की जाए। बता दें, इस दौरान सीएम Hemant सोरेन ने कहा है कि आज स्वास्थ्य के क्षेत्र में एक और कड़ी जुड़ गई है। आज तक स्वास्थ्य सेवा पर कई टीका टिप्पणी की गई, लेकिन हमने यहाँ की विभिन्नता में भी स्वास्थ्य सेवाएं बहाल की है।
बड़का गांव से कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद अब ईडी के रडार पर। Jharkhand में ईडी के रडार पर बड़का गांव के कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद आ गई है। कांग्रेस विधायक के खिलाफ ईडी के Ranchi जोनल ऑफिस में मनी लॉन्ड्रिंग की शिकायत की गई थी। शिकायत के आधार पर ईडी के डिप्टी डायरेक्टर स्तर के अधिकारी ने पुलिस से अंबा के खिलाफ दर्ज सारे एफआईआर की जानकारी मांगी थी। ईडी ने पूछा था कि अंबा के खिलाफ प्रीरिकेटिव ऑफिस का कोई केस दर्ज है या नहीं। ईडी के पत्राचार के बाद पुलिस ने विधायक के खिलाफ दर्ज कांडों की सूची ईडी को सौंप दी है। बता दें, अंबा प्रसाद के खिलाफ जिन जिन कांडों की सूची भेजी गई है वे केरेडारी, बड़का गांव व कटमदाह में दर्ज हैं। केरेडारी कांड संख्या सैंतीस बाई अठारह में अंबा प्रसाद समेत पाँच छह लोगों को आरोपी बनाया गया था। सीएम Hemant ने कहा, गरीब आदिवासी बच्चों के सपनों को मिल रहा पंख। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने उड़ीसा दौरे पर हैं, जहां वे कलिंग यूनिवर्सिटी के एक कार्यक्रम में शामिल होंगे। यहां सीएम आदिवासी छात्राओं से मुलाकात भी करेंगे। बता दें, पूरे देश में अनुसूचित जनजाति को मुख्य धारा में लाने के लिए केंद्र और राज्य के स्तर पर कई योजनाएं चल रही है। कई संस्थाएं भी इस नेक काम में जुड़ी हुई है। इन्हीं में से एक नाम है उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में मौजूद Kalinga institute of social sciences का। यह ऐसा संस्थान है जो गरीब और वंचित आदिवासियों को शिक्षा और रोजगार से जोड़कर विश्व का सबसे बड़ा आदिवासी संस्थान बन चुका है। यहाँ करीब चालीस हजार आदिवासी बच्चों को प्राथमिक से लेकर उच्च शिक्षा निःशुल्क मुहैया कराई जाती है। इसमें ज़्यादातर बच्चियां हैं जिनसे Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मुलाकात करेंगे, अपनी भावना व्यक्त करेंगे, उन्होंने संबोधित करेंगे। संस्थान ने Jharkhand के मुख्यमंत्री को विशेष रूप से इसके लिए आमंत्रित भी किया है। मन की बात के सौवें एपिसोड पर 30 अप्रैल को इक्यासी सौ स्थानों पर होगा कार्यक्रम। Jharkhand बीजेपी अध्यक्ष राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश ने कहा है कि 3 अक्टूबर 2014 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मन की बात कार्यक्रम का पहला एपिसोड प्रसारित किया गया था। 30 अप्रैल को मन की बात का कार्यक्रम का सौवां एपिसोड प्रसारित किया जाएगा। इसे लेकर देश भर से साढ़े तीन लाख स्थानों पर मन की बात कार्यक्रम का सौवां एपिसोड प्रसारित किया जाएगा। Jharkhand में इक्यासी विधानसभा क्षेत्र में कुल इक्यासी सौ स्थानों पर मन की बात के सौवें एपिसोड पूरा होने पर भव्य कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। इससे पहले 29 अप्रैल को Jharkhand में दीपोत्सव भी मनाया जाएगा। कोरोना के बाद बढ़ने वाली मानसिक बीमारियां। वैश्विक महामारी कोरोना ने करीब डेढ़ साल तक सब कुछ ठप कर दिया था। धीरे धीरे दुनिया सामान्य हुई तो, लेकिन लोगों का जीवन पूरी तरह से सामान्य नहीं हो पाया। बता दें, सदी की इस सबसे बड़ी महामारी ने कई तरह की मानसिक बीमारियों को जन्म दिया है। मानसिक रूप से बीमार लोगों की समस्या और बढ़ा दी है। एक्सपर्ट बताते हैं कि कोरोना वायरस के संक्रमण के बाद 20 से 30 फीसदी मानसिक रोगी बढ़े हैं। जी हाँ, 20 से 30 फीसदी मानसिक रोगियों की संख्या बढ़ी। इसकी वजह से दबाव मानसिक आरोग्यशालाओं पर भी बढ़ा है। मानसिक रोगों के इलाज के लिए बने अस्पतालों में रोगियों की संख्या बढ़ी है।
Jharkhand में पयाल के पेड़ लगाकर खूब करे कमाई। Jharkhand में कई तरह के फल फूल के पेड़ पौधे पाए जाते हैं जो जंगलों में या उसके आसपास रहने वाले लोगों के लिए वर्षों से आय का जरिया रहे हैं। ऐसा ही एक फल है पयाल का। बता दें पयाल का फल 1600 से लेकर 1800 रुपये प्रति किलो की दर से बिकता है। इस स्वादिष्ट फल के कई औषधीय गुण भी हैं। यह हृदय को भी स्वस्थ रखता है। बता दें Jharkhand के राजधानी Ranchi स्थित वन उत्पादकता संस्थान के बीडी पंडित ने बताया है कि इस वृक्ष के फल की गुठली से निकली मिंगी और छाल दोनों उपयोगी हैं। चिरौंजी का उपयोग आमतौर पर हलवा, लड्डू, खीर आदि बनाने में सूखे मेवे के रूप में होता है। पाकुड़ में रात्रि चौपाल, ग्रामीणों की समस्या का हुआ समाधान। पाकुड़ डीसी के निर्देश पर महेशपुर, हिरणपुर और पाकुड़िया प्रखंड के गांवों में रात्रि चौपाल का आयोजन हुआ। इस दौरान प्रशासन ने ग्रामीणों की कई समस्याओं का ऑन स्पॉट समाधान किया है। बताया गया है कि प्रखंड के सभी पंचायतों में अलग अलग दिनों में रात्रि चौपाल का आयोजन हुआ। महेशपुर प्रखंड के अभुआ पंचायत में प्रखंड एवं अंचल प्रशासन ने रात्रि चौपाल लगाया। वहीं इस रात्रि चौपाल में बीडीओ उमेश मंडल ने मनरेगा योजना, पीएम आवास योजना, शौचालय निर्माण, पेयजल, बिरसा हरित ग्राम योजना से संबंधित मामले की समस्या का समाधान किया है। राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के डीजी पहुंचे साहेबगंज। राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के महानिदेशक अशोक कुमार शुक्रवार को साहेबगंज पहुंचे। इस दौरान उन्होंने चानन स्थित सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट का निरीक्षण किया। जागरूकता कार्यक्रम में सम्मिलित भी हुए। इस क्रम में डीसी रामनिवास यादव ने महानिदेशक को सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट की जानकारी दी। बताया गया कि पूरे शहर में ऐसी व्यवस्था की गई है, इसके माध्यम से नाले का पानी सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट में आता है। यहाँ पानी का ट्रीटमेंट होने के बाद ही गंगा नदी में प्रवाहित किया जाता है। उन्होंने बताया कि घर घर को सीवरेज से जोड़ने के लिए कनेक्शन का कार्य किया गया। प्लांट के बन जाने से नदी काफ़ी शुद्ध हुई है। धन्यवाद।